बंदर प्राइमेट ऑर्डर के स्तनधारियों का एक बड़ा और विविध समूह है। वे पेड़ों, घास के मैदानों, जंगलों, पहाड़ों और मैदानों में रहते हैं। आवास के नुकसान से उन्हें गंभीर खतरा है। बंदर शब्द में वे सभी प्राइमेट शामिल हैं जो मानव, वानर या प्रोसिमियन श्रेणियों से संबंधित नहीं हैं। हालाँकि बंदरों में कुछ सामान्य विशेषताएँ होती हैं। सभी उत्कृष्ट पर्वतारोही हैं और अधिकांश मुख्य रूप से वृक्षीय हैं। लगभग सभी उष्णकटिबंधीय या उपोष्णकटिबंधीय जलवायु में रहते हैं। अधिकांश प्रोसिमियन या निचले प्राइमेट के विपरीत वे लगभग पूरे दिन सक्रिय जानवर हैं। उनके चेहरे आमतौर पर सपाट और दिखने में मानवीय होते हैं, उनकी आँखें आगे की ओर इशारा करती हैं और उनके पास त्रिविम रंग दृष्टि होती है। उनके हाथ और पैर लोभी के लिए अत्यधिक विकसित होते हैं, बड़े पैर की उंगलियाँ और जहाँ मौजूद हैं, अंगूठे विरोध कर रहे हैं। लगभग सभी के नाखून सपाट होते हैं। बंदर आदतन सीधी मुद्रा में बैठते हैं। बंदरों को उनकी पूंछ से वानरों से सबसे आसानी से अलग किया जाता है। वानरों की कोई पूंछ नहीं होती है। वानर पेड़ों में हाथ से हाथ मिलाकर झूलते हैं, लेकिन अधिकांश बंदर नहीं करते। इसके बजाय वे शाखाओं में दौड़ते हैं। उनके कंकाल की संरचना अन्य चार पैरों वाले जानवरों के समान है। बंदर कई सौ व्यक्तियों की सेना में रहते हैं और भोजन की तलाश में यात्रा करते हैं, उनके पास कोई स्थायी आश्रय नहीं है। वानरों और मनुष्यों की तरह मादा का मासिक प्रजनन चक्र होता है और संभोग किसी भी समय हो सकता है, लेकिन कुछ प्रजातियों में संभोग मौसमी होता है। आमतौर पर एक समय में केवल एक ही शिशु का जन्म होता है, इसकी देखभाल लंबे समय तक मां करती है। विभिन्न प्रकार के शिकारियों की पहचान करने के लिए विभिन्न ध्वनियों का उपयोग करते हुए बंदरों की अपनी जटिल भाषा होती है। उन्हें पास के शिकारियों के बारे में एक दूसरे को चेतावनी देने के लिए एक साथ पत्थरों को पीटते हुए देखा गया है। वे एक दूसरे के साथ संवाद करने के लिए चेहरे के भाव और शरीर की गतिविधियों का भी उपयोग करते हैं। मुस्कुराना, जम्हाई लेना, सिर का फड़कना, सिर और कंधों को आगे की ओर झटका देना या होंठ खींचना आमतौर पर आक्रामकता का संकेत है। स्नेह को संवारने से व्यक्त किया जाता है। कुछ बंदर एकांगी होते हैं, जो जीवन भर संभोग करते हैं। अलग होने पर वे व्यथित हो जाते हैं।
वे हाथ पकड़कर, गले लगाकर गले लगाकर, एक दूसरे को संवार कर, अपनी पूंछों को आपस में जोड़कर और होठों को सूंघकर स्नेह व्यक्त करते हैं। पिग्मी मार्मोसेट दुनिया का सबसे छोटा बंदर है, जिसकी लंबाई 6 इंच से भी कम है और इसका वजन केवल तीन से पाँच औंस है। नर मैनड्रिल दुनिया का सबसे बड़ा बंदर है, जिसकी लंबाई सिर्फ तीन फीट है और इसका वजन 70 पाउंड से अधिक है। अधिकांश बंदर पौधों और जानवरों दोनों को खाते हैं। कुछ गंदगी भी खाते हैं। बंदर इंसानों की तरह अपने केले छीलते हैं और खाल नहीं खाते। बंदर अपनी दोनों उंगलियों और पैर की उंगलियों से पकड़ सकते हैं। कई बंदर कुशल उपकरण उपयोग करता हैं। वे भोजन पर कब्जा करने के लिए शाखाओं का उपयोग करते हैं, दस्ताने के रूप में पत्तियों का उपयोग करते हैं, चट्टानों के साथ पागल तोड़ते हैं, शाखाओं के खिलाफ रगड़कर कैटरपिलर से रीढ़ और बाल हटाते हैं और बड़ी शाखाओं का उपयोग सांपों को क्लब करने के लिए करते हैं। बंदरों के दो बड़े समूह या सुपरफैमिली हैं, पुरानी दुनिया के बंदर सर्कोपिथेकोइडिया और नई दुनिया के बंदर सेबोइडिया।